दोस्तों, अगर आप सीटेट अगस्त 2023 का एग्जाम देने जा रहे हैं तो आप सभी के लिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। यहाँ पे दोस्तों मैं आप सभी से बता दूं कि जिनका फर्स्ट अटेम्प्ट होगा वो बच्चे काफ़ी परेशान रहते हैं चीज़ों को लेकर के, काफ़ी डाउट में रहते हैं। जिनका सेकेंड अटेम्प्ट रहता है, थर्ड रहता है, उनको थोड़ा आइडिया लग जाता है चीज़ों का। फिर भी जिनका फर्स्ट में क्लियर नहीं होता है वही लोग सेकेंड देते हैं। कुछ लोग जो कम नंबर होते हैं वो अपना स्कोर बढ़ाने के लिए देते हैं, लेकिन हर कोई ऐसा नहीं करता है। जैसा कि आपने देखा होगा कि ये एक पात्रता परीक्षा है, इसमें आपको बस क्वालिफाई करना है, तो ऐसे में वही अभ्यर्थी ज़्यादा देते हैं जिनका फर्स्ट अटेम्प्ट क्लियर नहीं हो पाता है। तो दोस्तों चाहे आपका फर्स्ट अटेम्प्ट हो या सेकेंड हो या थर्ड हो, आप सभी के लिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो बने रहिएगा वीडियो के लास्ट तक। हम लोग जानेंगे इसमें आखिर क्या रीज़न है कि लाखों अभ्यर्थी जो है हर साल फेल हो जाते हैं जब भी सीटेट का एग्ज़ाम हो रहा है, उसमें उनसे कहाँ पे गलतियाँ हो जा रही हैं, इसका रीज़न क्या है, डिटेल में जानेंगे। बने रहिएगा वीडियो के लास्ट तक बिना स्किप किए। और दोस्तों नए हो चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि सीटेट से रिलेटेड कोई भी ऑथेंटिक अपडेट, कोई इन्फॉर्मेशन, कोई भी क्लास आपसे छूटने ना पाए। दोस्तों यहाँ पे हम लोग जो है सबसे पहले बात करेंगे कि आपने देखा होगा, अगर पिछला डाटा उठाकर देखें, जैसा कि आपका दिसंबर 2022-23 का ही जो एग्ज़ाम हुआ है, इससे पहले जो दिसंबर 2022-23 का हुआ है, इसको दोस्तों अगर हम लोग देखें तो इसमें जो पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड का अगर हम लोग पूरा डाटा देखें तो दोस्तों पेपर फर्स्ट की अगर सबसे पहले हम लोग बात करें तो इसमें जो टोटल आवेदन हुए थे ना वो सत्रह लाख चार हज़ार दो सौ बयासी जो है टोटल आवेदन पेपर फर्स्ट में हुए थे। उसमें जो अभ्यर्थी सम्मिलित हुए थे उनकी संख्या थी सत्रह लाख में से चौदह लाख बाईस हज़ार नौ सौ उनसठ अभ्यर्थी जो है इस परीक्षा में बैठे थे और उसमें से यानी चौदह लाख जो बैठे थे उसमें से पास जो अभ्यर्थी हुए थे दोस्तों वो पाँच लाख उन्नासी हज़ार आठ सौ चौवालीस अभ्यर्थी जो पास हुए थे। आप देख सकते हैं आवेदन जो है सत्रह लाख हुआ था, उसमें जो अभ्यर्थी सम्मिलित हुए चौदह लाख, बाकी जो है एब्सेंट थे और उन चौदह लाख में से जो पास अभ्यर्थी थे वो पाँच लाख उन्नासी हज़ार आठ सौ चौवालीस अभ्यर्थियों ने पास किया था। परसेंटेज की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे forty point seven four percent अभ्यर्थी जो है पेपर फर्स्ट में पास हुए थे, यानी क्वालिफाई किए थे। पेपर सेकेंड की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे दोस्तों पंद्रह लाख उनतालीस हज़ार चार सौ चौंसठ अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था और उसमें जो वहाँ पे सम्मिलित हुए एग्जाम में बारह लाख छिहत्तर हज़ार इकहत्तर अभ्यर्थी जो है इसमें प्रेजेंट थे और बाकी जो है एब्सेंट थे। इसमें पास जो अभ्यर्थी हुए वो थे तीन लाख पचहत्तर हज़ार पच्चीस अभ्यर्थी जो है पास हुए थे पेपर सेकेंड में। बारह लाख छिहत्तर हज़ार इकहत्तर अभ्यर्थियों में से तीन लाख पचहत्तर हज़ार पच्चीस अभ्यर्थी जो है पेपर सेकेंड पास किए थे। परसेंटेज हम लोग देखें इसका तो दोस्तों twenty nine point four six अभ्यर्थी ही पेपर सेकेंड में पास हो पाए थे। ये दिसंबर 2022-23 यानी इससे पहले जो एग्ज़ाम हुआ है उसका डेटा मैं बता रही हूँ। तो आखिर क्या वजह है, क्या रीज़न है, जबकि सीटेट बहुत टफ एग्ज़ाम नहीं है दोस्तों।
जो लोग अच्छे से पढ़े होंगे, एग्ज़ाम पैटर्न को समझे होंगे, क्वेश्चन को देखे होंगे, ये बहुत टफ एग्ज़ाम नहीं है। जैसा कि आपको पता है कि इसमें पचहत्तर नंबर की तो पेडागोजी आती है। इस पेडागोजी वाले क्वेश्चन में ना आपको कहीं रटना है, न चीज़ों को उठा पटक करना है, ये चीज़ कहाँ पे मिलेगी तो ये कंटेंट कहाँ पे मिलेगा। इसमें दोस्तों सिर्फ अपना कॉमन सेंस यूज़ करना है कि आपको बच्चों से किस तरह से वहाँ पे आपको खुद को रख के वहाँ पे आंसर करना है। पचहत्तर नंबर सिर्फ आप अपने कॉमन सेंस से यहाँ पे पा सकते हैं। तो ये इतना टफ एग्ज़ाम नहीं है। उसके बाद भी आप देख पा रहे होंगे पेपर फर्स्ट में 40.74 परसेंट ही अभ्यर्थी पास हुए, पेपर सेकेंड में 29.46 परसेंट ही अभ्यर्थी पास हुए। इसकी मेन वजह क्या है हम लोग जानेंगे। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहला क्या है कि बहुत से ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनसे जो मेरे आसपास हैं, जिनसे मैं मिल चुकी हूँ, काफ़ी अभ्यर्थियों का ये कहना रहता है जिनका क्वालिफाई नहीं हुआ है, उनका ये कहना रहता है कि मेरा सेकंड, बहुत से लोगों का दो तीन चार बार दे चुके हैं लेकिन उनका अभी तक जो है क्वालिफाई नहीं हो पाया है। यहाँ तक कि 2019 से वो लोग कंटिन्यू दे रहे हैं। क्या वजह है? वो सिलेबस भी सब कुछ कंप्लीट कर चुके हैं, उनको पता भी है कि ये सारी चीज़ें यहाँ पर सब कवर करके रखते हैं, उसके बाद भी क्या कमी रह जाती है कि एग्ज़ाम जो है क्वालिफाई नहीं हो पाता है। तो इसकी मेन वजह है दोस्तों, देखिए आप कितना भी पढ़ लें, सिलेबस कितना भी उठा के रट डालें, जब तक जो है ना आप लोग प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक आपका कुछ होने वाला नहीं है। मैं ठीक है, आपने सिलेबस कवर कर लिया, अभी आपने देखिए आपका एग्ज़ाम बीस अगस्त को है, आपके पास कितना टाइम है, लगभग बीस दिन का और टाइम है। ऐसे में अब आपको क्या करना है, आपने अब तक जो पढ़ा है उसको छोड़िए। अब आपको दोस्तों प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग एक दिन में कम से कम एक दिन प्रैक्टिस करेंगे, तभी अगर आपके पास पंद्रह दिन है तो पंद्रह प्रैक्टिस में आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा कि हाँ हाँ पंद्रह दिन में मुझसे क्या गलती हो रही है, ये मैंने सॉल्व किया तो क्या गलती हुई। आप पांचों सब्जेक्ट को देखिए कि पांच सब्जेक्ट में आप कितना बन रहा है, कौन सा सब्जेक्ट आपका वीक जा रहा है, किसमें कम नंबर जा रहा है। जो आपका पच्चीस प्लस जा रहा है इतना मान के चलिए आपका वो सब्जेक्ट सही है, और जिसमें नीचे जा रहा है यानी पच्चीस के नीचे की मैं बात नहीं कर रही हूँ, कुछ क्वेश्चन होते हैं जो इधर उधर थोड़ा टफ टफ नहीं कहेंगे, एक तरह से आपसे कुछ गलतियाँ हो जाती हैं समझने में, तो कुछ क्वेश्चन जैसा कि जिस पर हम ना किसी सब्जेक्ट पे एक ये चीज़ है दोस्तों, अगर जो है हम लोग ऐसा होता है कि कोई सब्जेक्ट है जो हम जानते हैं कि इस सब्जेक्ट में हम अच्छा कर पाएंगे, इसमें हमारा जो है तीस के आसपास रहेगा, एक तीस नंबर का जैसा कि क्वेश्चन आता है, और तीस नंबर में से हम इतना मान के चलते हैं कि हमारा उनतीस तीस अट्ठाईस के करीब रहेगा, लेकिन उसी सब्जेक्ट में जो है हमसे गलतियां हो जाती हैं और हम जो है बीस तक आ जाते हैं, दस नंबर अपना लॉस कर देते हैं। तो ये होता है ओवर कॉन्फिडेंस। जिस सब्जेक्ट में आपको ऐसा लग रहा है कि हम इतना कर लेंगे तो दोस्तों उसमें आप जो है थोड़ा मन से उस क्वेश्चन को सॉल्व करिएगा। ऐसा नहीं कि हाँ मैंने प्रैक्टिस लगाई थी इसमें इतना आ रहा है तो मेरा इतना ही आएगा, हम जैसे तैसे ऑप्शन को देखते ही आंसर करते, पूरा ऑप्शन भी नहीं देखते हैं, चारों ऑप्शन, और उसके बाद जो है जो पॉजिटिव लग रहा है ऑप्शन उसको करेक्ट करके आगे बढ़ जाते हैं। तो ऐसा एग्जाम में आपको बिल्कुल नहीं करना है, चारों ऑप्शन को पढ़ना है।
कि उसमें क्या कुछ जो है ऑप्शन में दिया गया है, उसके बाद जो है आपको आंसर करना है। इस पर आपको जो है ध्यान देना है, क्योंकि जो आपका मेन सब्जेक्ट होगा कि हाँ मेरा ये स्ट्रांग है, मैं इसमें तीस में तीस कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, उसी में जो है आप चले जाएंगे बीस के आसपास, तो इसको ध्यान दीजिएगा। तो ये चीज़ें हैं। और दोस्तों प्रैक्टिस करने से आपका ये फ़ायदा होगा कि आपके पांचों सब्जेक्ट में पता चल जाएगा कि आपसे गलती कहाँ हो रही है, जिस टॉपिक में गलती हो रही है आप उसको देखिए, अच्छे से समझिए। अभी आपके पास टाइम है, जैसे आप लास्ट टाइम अगर करते हैं ना तो लास्ट टाइम में फिर आपको टाइम नहीं मिलेगा उसको इम्प्रूव करने का, उसको सुधार करने का। जबकि अभी आपके पास पंद्रह बीस दिन का टाइम है, तो अगर आप दस दिन भी प्रैक्टिस करेंगे, दस प्रैक्टिस करेंगे, तब भी आपको पाँच दिन एक हफ्ते का टाइम मिल जाएगा कि कहाँ हमसे गलतियाँ हो रही हैं, हम उसको इम्प्रूव कर लें। तो ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है और इससे आप जो है दोस्तों अपने एग्ज़ाम से पहले आप खुद को जांच सकते हैं। मैं आपसे एक इससे पहले की वीडियो में भी बताई थी कि दोस्तों देखिए, अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हैं तो उसमें अगर आपका नाइन्टी के पास जा रहा है तो ये मत मान के चलिए कि हाँ मेरा क्वालिफाई हो जाएगा। अगर आप नाइन्टी के पास जा रहे हैं ना, तो आसपास जा रहे हैं, तो आपको अभी थोड़ा और मेहनत करना है। इतना देखिए सौ के पास जाइए, सौ प्लस जाइए, तो सौ के आसपास जाएंगे तो श्योर है दोस्तों आप लोग का क्वालिफाई हो जाएगा। लेकिन मैं ये नहीं कहूँगी कि सौ तक जा रहा है तो आप बस रुक जाइए, उतनी ही मेहनत करिए और आप एक सौ दस, एक सौ बीस तक जाइए। अगर दोस्तों देखिए, अगर आपका अगर ऐसे सॉल्व करने पर एक सौ दस प्लस जा रहा है तो आप एकदम बिंदास रहना है आपको। हाँ थोड़ी मेहनत करिए कि अच्छा स्कोर कर लेंगे और अच्छा रहेगा। लेकिन आपका नब्बे अगर जा रहा है, नब्बे या नाइन पंचानवे, नाइन्टी या फिर नाइन्टी फाइव जा रहा है, तो आपको इस पर और काम करने की ज़रूरत है, थोड़ा पढ़ने की ज़रूरत है, इस पर ध्यान दीजिए। और आप लोग प्रैक्टिस मेरे कहने पर आज या फिर कल जो है एक प्रैक्टिस मेरे कहने पर आप लोग ज़रूर लगाइएगा दोस्तों कि उस प्रैक्टिस में आप कितना कर ले रहे हैं, कितने बन रहे हैं आपके, इससे आप खुद को जांच सकते हैं, ठीक है। यही बहुत सारे अभ्यर्थी गलती कर जाते हैं कि सारा कुछ पढ़ लेते हैं, सारे नोट्स पढ़ लेते हैं, सारे टॉपिक पढ़ लेते हैं, सारा सिलेबस पढ़ लेते हैं, लेकिन वो प्रैक्टिस नहीं करते हैं। और दोस्तों प्रैक्टिस भी जैसा कि मैंने बताया कि आपको टाइम में टाइम रख करके, जैसा कि आपका ढाई घंटे का पेपर है तो उस टाइम, उतने टाइम के अंदर ही आपको वो प्रैक्टिस करनी है। और उस टाइम में देखिए कि आपका टाइम से ऊपर जा रहा है या नीचे जा रहा है, तो आप देखिए कि कम से कम आपके सॉल्व करने के बाद दस से पंद्रह मिनट अगर बच रहा है तब तो बहुत ठीक है। लेकिन ये भी चीज़ है कि अगर आप जो है घर पे करेंगे तो आपके पास आधे घंटे एक घंटे का भी टाइम बच सकता है प्रैक्टिस में, क्योंकि मैं जब मैंने एग्ज़ाम दिया तो मैं ऐसा करती थी तो लगभग आधे घंटे का टाइम जब घर पे सॉल्व करते थे तो आधा घंटा ऐसे तीस मिनट पैंतालीस मिनट तक जो है लगभग टाइम बच जाता था। कभी-कभी एक घंटा भी कोई प्रैक्टिस करने में बच जाता, डेढ़ घंटे में ही सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाते थे। लेकिन वही जब हम लोग एग्ज़ाम हॉल में करते हैं तो ऐसा नहीं हो पाता था, जो ढाई घंटा है वो भी कम पड़ जाता था। तो लास्ट में कम से कम इतना हो कि हमारे पास दस से पंद्रह मिनट बचना चाहिए। इस तरह से आप अपनी स्पीड को बढ़ाइए। अगर लग रहा है कि उतने में नहीं हो पा रहा है तो आप अपनी स्पीड बढ़ाइए, क्योंकि ये ऐसा एग्ज़ाम है दोस्तों। और अगर आप दिसंबर दो हज़ार बाईस तेईस का पेपर देखे होंगे, जैसा कि मैंने सॉल्व करवाया है, अगर आपने देखा होगा, तो उसमें जो क्वेश्चन ऐसा नहीं है कि कंटेंट टाइप जो क्वेश्चन पूछ रहा है ठीक है, उसमें तो आप जल्दी में थोड़ा कर सकते हैं, लेकिन जो पेडागोजी वाले क्वेश्चन है आजकल अगर यानी दिसंबर वाला जो आपने देखा होगा तो उसमें ए बी सी डी करके इस तरह से दे रहा है, फिर उसके बाद ऑप्शन दे रहा है कि इसमें से कौन सा, कौन कौन सा सही है चारों ऑप्शन में से। तो इस तरह से देगा ना तो आपको चारों को पहले ए बी सी डी को समझना पड़ेगा, उसके बाद जो है ऑप्शन देखना पड़ेगा कि इसमें से कौन कौन सा कथन सही है नहीं है। तो इसमें जो है ऐसे क्वेश्चन में जैसा कि लेंथी क्वेश्चन आते हैं तो उसमें टाइम लगेगा, तो आपको टाइम मैनेज करना बहुत ज़रूरी है। बाकी दोस्तों आपकी जो ओ एम आर शीट होगी ऑफलाइन की, इसमें जो है आपको बहुत से अभ्यर्थी जो है जिनका फर्स्ट अटेम्प्ट है वो तो कभी, वो लोग तो कभी दिए नहीं होंगे, जिनका अगर सेकंड थर्ड होगा वो भी जो है यहाँ पे ऑनलाइन दे चुके हैं, ऑफलाइन नहीं दिए होंगे। तो इसमें आपको ओ एम आर में क्या-क्या ध्यान देना है और दोस्तों पेपर में आपको लैंग्वेज को लेकर के क्या ध्यान देना है कि लैंग्वेज में भी आप काफ़ी गलतियाँ कर जाते हैं। जैसे मैं अपने कुछ जो मेरे खास कांटेक्ट में है, मैं अपने फ्रेंड का ये बता रही हूँ कि उनका जो है एग्ज़ाम देते टाइम जब फर्स्ट अटेम्प्ट था तो वहाँ पे लैंग्वेज में गलतियाँ हो गई थी। लैंग्वेज में क्या हुआ था कि जैसे हम जो फर्स्ट लैंग्वेज हिंदी लेते हैं तो सेकंड में हम हमारा तीन ऑप्शन रहता है, इंग्लिश या फिर संस्कृत या फिर उर्दू, तीनों में से कोई एक लेना होता है। आ, हिंदी जबकि हमारा फर्स्ट लैंग्वेज है, सेकंड में हम कोई जो है तीनों में से चूज़ करते हैं। तो बहुत से ऐसे अभ्यर्थी हैं जो फर्स्ट में हिंदी के अलावा अदर कोई इंग्लिश ले लेंगे या कुछ ले लेंगे और सेकंड में हिंदी ले लेते हैं। तो ये आपको बहुत ध्यान देना, अगर आपने फर्स्ट लैंग्वेज में, और दोनों का दो दो पेपर रहेगा, यही देखकर आप कंफ्यूज हो जाएंगे और जो आपने फर्स्ट लैंग्वेज चूज़ की होगी उसमें सेकेंड कर देंगे, सेकेंड जो चूज़ की होगी उसमें फर्स्ट वाला पेपर कर देंगे। तो ये आपको गलती नहीं करनी है। इसको मैं पेपर लेकर के आपको क्लियर जो है पेपर के थ्रू बताऊंगी ये सारी चीज़ें। यहाँ पे काफ़ी अभ्यर्थी जो है गलती कर जाते हैं दोस्तों। यहाँ पे जब आप ओ एम आर में अपना आंसर वहाँ पे फिल कर देते हैं, उसके बाद जो दोस्तों तीस तीस साठ नंबर क्वेश्चन, साठ नंबर जो है आपका इधर उधर हो जाएगा। अब एक सौ पचास में से साठ नंबर आपका ऐसे ही निकल जाएगा, तो फिर आपके पास बचेगा क्या। तो यहाँ पे भी आपको काफ़ी ध्यान देना है। इसको मैं पेपर के थ्रू बताऊँगी अच्छे से, ताकि आप लोग जिनका फर्स्ट अटैम्प्ट है वो गलती ना करें। पहली बात तो यहाँ पे आपको ये देख लेना है कि मैंने लैंग्वेज फर्स्ट में क्या भरा था। लैंग्वेज फर्स्ट में आपने जो भी भरा होगा उसका पेपर पे फर्स्ट दिखा होगा, जो आपने लैंग्वेज फर्स्ट में लिखा है वो फर्स्ट सेकंड लिखा रहेगा। बस आप गलती पढ़ने में कर जाएंगे कि फर्स्ट वाले में सेकंड वाला कर देंगे हिंदी देखकर और सेकंड वाला फर्स्ट में कर देंगे। तो यही आपको ध्यान देना है, बाकी चीज़ें मैं क्लियर आपको दिखाकर बता दूंगी। तो बस इस वीडियो में इतना ही, जो जानकारी मुझे लगा कि आपके लिए ज़रूरी है मैंने दी। बाकी दोस्तों आपके कोई डाउट होंगे तो आप लोग ज़रूर बताइएगा। इसी तरह जो भी मुझे लगेगा कि आपके कहाँ कहाँ पे प्रॉब्लम हो रही है, जहाँ पे बच्चों के कमेंट आते हैं, कोई डाउट रहता है, कोई क्वेश्चन रहता है, तो उसको लेकर के मैं आप सभी को बता देती हूँ कि दोस्तों आपसे ये ये जो है प्रॉब्लम हो सकती है। जैसा कि हम लोग भी इस एग्ज़ाम को दिए हैं, दो बार तीन बार क्वालिफाई हैं, तो हमें पता है कि चीज़ें कहाँ पर किस तरह होने वाली हैं, कहाँ पर बच्चे गलतियाँ कर सकते हैं, कहाँ पर हमसे गलतियाँ हुई हैं, जहाँ जहाँ जो हमसे गलतियाँ हुई हैं वो किसी अदर से ना हो। तो इस तरह से जो है मैं आप सभी को गाइड करती रहूँगी। तो बस इस वीडियो में इतना ही। बाकी आपके मन में कोई भी डाउट रहेगा तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा।
वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक करिएगा और दोस्तों प्लीज़ शेयर जरूर करिएगा ताकि हर अभ्यर्थी तक ये पूरी जानकारी पहुंच सके। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाकी दोस्तों ईवीएस का क्लास मैं दे रही हूँ जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो पंद्रह नंबर के कंटेंट के क्वेश्चन आते हैं इस टाइम मैं वही दे रही हूँ, आप लोग उसे ज़रूर देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पंद्रह नंबर का कंटेंट आपको वहीं से मिल जाएगा। तो बस इस वीडियो में इतना ही, बाकी जो है अदर सब्जेक्ट भी आप लोग देखते रहिए और प्रैक्टिस जरूर करिएगा मेरे कहने पर। बस इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू.